Good morning students, myself Neha, I am an English teacher. Students, आज मैं इंग्लिश में आपको इंग्लिश प्राइमर की बुक में चैप्टर 21 पेज नंबर 39 पढ़ा रही हूँ, use of he she. He और शी का यूज़ कहाँ करते हैं आज हम बताएंगे। ही का यूज़ मेल के लिए होता है और शी का यूज़ फीमेल के लिए होता है। मेल कौन होते हैं? मेल जैसे आदमी, लड़का, आपके पापा, चाचा, भैया, ये सब मेल होते हैं। और शी, शी होती हैं गर्ल्स, मम्मी, आपकी दीदी, आपकी बुआ, आपकी दादी, ये शी में आती हैं। ओके, तो ही का यूज़ जेंट्स के लिए होता है और शी का यूज़ वुमेन के लिए होता है, गर्ल्स के लिए होता है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। He is Mohan. Mohan कौन है? नाम से ही पता चल रहा है लड़का है, इसलिए यहाँ पर क्या लगाया गया है? ही लगाया गया है। He is Mohan, वह मोहन है। He is my father, वह मेरे फादर हैं। फादर पिताजी। He is a doctor, वह डॉक्टर है। तो यहाँ पर क्या बताया गया कि he is Mohan, वह मोहन है। He is my father, वह मेरे पिताजी हैं। He is a doctor, वह एक डॉक्टर हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। She is Promila, वह प्रोमिला है। She is my mother, वह मेरी मदर है। Okay, she makes food for me, वह मेरे लिए खाना बनाती हैं। तो आपने यहाँ पर क्या देखा है कि यहाँ पर मोहन एक आदमी है जिसके लिए हमने क्या लगाया? ही लगाया। ही का यूज़ हम किसके लिए कर रहे हैं? मेल के लिए कर रहे हैं। ओके, और हमने साथ में क्या बोला? He is a doctor, वह एक डॉक्टर है। Okay, she is Promila, Promila एक वुमेन है जिसके लिए हमने किसका यूज़ किया है? शी का यूज़ किया है। She is Promila और she makes food for me, वह मेरे लिए खाना बनाती हैं। She is my mother, वह मेरी मम्मी है। ओके, तो कैसे पढ़ेंगे? He is Mohan, he is my father, he is a doctor. She is Promila, she is my mother, she makes food for me. Okay, चलिए आगे चलते हैं। देखिए, he is mister Sohan, वह मिस्टर सोहन है। He is Mohan's father, वह मोहन के फादर हैं। मोहन कौन है? अभी यहाँ पर क्या बताया गया था? यहाँ पर एक बच्चा इंट्रोडक्शन दे रहा है।
देखिए तो उसने यहाँ क्या बताया? He is Mohan, वह मोहन है और वह मेरे फादर हैं। ओके, तो वह किसी बच्चे के फादर हैं। तो यहाँ पर क्या बता रहा है वो? He is mister Sohan, वह मिस्टर सोहन है। He is Mohan's father, वह मोहन के फादर हैं। He is my grandfather, वह मेरे ग्रैंडफादर हैं, मतलब दादाजी हैं। ओके, तो मोहन के father grandfather. Okay, he takes me to school, वह मुझे स्कूल ले जाते हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। She is चेतना, वह चेतना है। She is my sister, वह मेरी सिस्टर है। She likes to dance, उसे डांस पसंद है, उसे डांस करना पसंद है। ओके, तो यहाँ पर हमने चेतना के लिए क्या यूज़ करा है? शी करा है। क्यों करा है? क्योंकि चेतना एक लड़की है और लड़की के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? She use करते हैं। चेतना फीमेल है, फीमेल के लिए शी का यूज़ होता है। मोहन्स फादर मतलब मिस्टर सोहन जेंट्स हैं, इसलिए हमने ही का यूज़ करा है। प्रोमिला फीमेल है तो हमने शी का यूज़ करा है। एंड मोहन मेल है तो हमने ही का यूज़ करा है। ओके ओके तो हमने आज क्या करा है? Chapter twenty one, use of he and she. एक बार फिर से बता रही हूँ आपको, ही का यूज़ मेल के लिए करते हैं और शी का यूज़ फीमेल के लिए करते हैं। मैं एक बार रीडिंग कर रही हूँ, सभी बच्चे आज का होमवर्क है, रीड करेंगे इस चैप्टर को। He is Mohan, he is my father, he is a doctor. She is Promila, she is my mother, she makes food for me. He is Mister Sohan, he is Mohan's father, he is my grandfather, he takes me to school. She is Chetna, she is my sister, she like to dance. Okay, तो सभी बच्चे इसको लर्न करेंगे, सॉरी रीड करेंगे। साथ ही हमने अपनी लास्ट क्लास में यूज़ ऑफ आई, माई और यू किया था, जिसमें मैंने आई बताया था आपको, माई बताया था और यू बताया था कि कहाँ यूज़ होता है। आज मैं आपको उसकी एक्सरसाइज कॉपी में करने के लिए दे रही हूँ। ओके, देखिए आपको सभी को अपनी इंग्लिश की नोटबुक में ये काम करना है। Fill in the blanks with correct word I, my, you. आपको सही वर्ड भरना है, आई माई यू से फिल इन द ब्लैंक्स भरने हैं। डैश एम ए बॉय, आपको यहाँ खुद भरना है क्योंकि ये मैं करवा चुकी हूँ। Dash are a boy, Dash name is Pinky, dash am a girl, dash are a teacher, dash am a doctor, Ram is dash brother. तो ये आपको खुद फिल करना है। फिर नेक्स्ट क्लास में मैं आपको दिखाऊंगी कि आपको कैसे करना था। मैच करेंगे, मैं आपको करके दिखाऊंगी आपने सही फिल किया या गलत फिल किया। ओके।